नमस्कार। प्रिय दर्शकों, जैसा कि आपने थंबनेल में देखा, जहाँ मैंने लिखा है कि अब से कुछ घंटे और और फिर होगा बड़े संघर्षों के बाद बड़ी जीत का आगाज। अब से कुछ घंटे पश्चात देवगुरु बृहस्पति का जलवा Kumbh Rashi वाले जातकों के लिए देखते ही बनता है। देवगुरु बृहस्पति आपकी कुंडली के धन के स्वामी होते हैं, वाणी भाव के स्वामी होते हैं और कुटुंब परिवार के स्वामी होते हैं। साथ ही यह आपके आय भाव के स्वामी है और आपके मनोरथों को पूर्ण करने का जिम्मा आपकी कुंडली में देवगुरु बृहस्पति के हाथ में होता है। वर्तमान समय में ये राहु के साथ युति लगाकर बैठे हैं और इस स्थिति के आधार पर गुरु राहु का चांडाल योग निर्मित हो रहा है। आपकी कुंडली के कारक ग्रह होते हैं देवगुरु बृहस्पति, किंतु राहु के साथ होने के चलते इस स्थान पर ये आपको शुभ फल नहीं दे पा रहे हैं। किंतु अब से कुछ घंटे पश्चात ही जैसे ही राहु राशि परिवर्तन करेगा, देवगुरु बृहस्पति इस स्थान पर शुद्ध होंगे। आने वाले 221 दिनों में आपके जीवन में क्या-क्या बड़े बदलाव होने जा रहे हैं, यही जानकारी लेकर आपके सामने उपस्थित हुआ हूं। जब देवगुरु बृहस्पति कुंडली के कारक ग्रह होते हैं और ये शुद्धिकरण में आपको लाभ देते हैं, तो पहला जो सर्वश्रेष्ठ लाभ अब से कुछ घंटे पश्चात ही आपको मिलने जा रहा है, वो लाभ होगा मित्रों आपके द्वारा की गई मेहनत का पूर्ण रूप से लाभ आपके कदमों में लाकर रखने की बाध्यता देवगुरु बृहस्पति आपको देने जा रहे हैं। मेहनत आप पिछले 18 महीनों से भी लगातार करते आ रहे हैं, किंतु परिणाम आपने देखे हैं कि पूर्ण मेहनत, पूर्ण पसीना बहाने के पश्चात भी इस स्थान पर बैठकर राहु महाराज ने आपको मेहनत के रिजल्ट नहीं निकल कर देने दिए। किंतु जब कारक ग्रह आपके पराक्रम भाव में विराजित होकर शुद्ध लाभ देगा तो अपनी कर्म दक्षता के दम पर आप समाज में, परिवार में, कुटुंब में, कर्म क्षेत्र में कैसे अपना परचम फहराएंगे, इसकी अनुभूति देवगुरु बृहस्पति आपके जीवन में दिखाने जा रहे हैं। छोटे भाई बहनों से संबंधों की स्थितियों को जो राहु महाराज ने पिछले समय में खराब किया, उन स्थितियों को पुनः से मधुर करते हुए पाए जाएंगे ये ज्ञान के कारक ग्रह देवगुरु बृहस्पति। आपके द्वारा व्यापारिक यात्राओं में जो लगातार निरंतर पिछले समय में आपको असफलता हाथ लगी, अब आप देखिएगा ये जीव कारक ग्रह आपकी व्यापारिक यात्राओं में किस प्रकार दिलाता है आपको सफलता। देवगुरु बृहस्पति जहां बैठते हैं वहां से इनके पास तीन दृष्टियां होती हैं। जिस स्थान पर बैठे हैं वहां से पांचवें घर को देखेंगे, सातवें घर को देखते हैं और नवें घर को देखते हैं, और इनकी दृष्टियों के भी उतने ही शुद्ध लाभ दिखने को मिलते हैं जितना ये जिस स्थान पर विराजित है।
और राहु महाराज के पास भी यही तीन दृष्टियां हैं जो देवगुरु बृहस्पति के हाथ में है। और पिछले 18 महीनों से इन तीन दृष्टियों में जितना लॉस, जितनी हानि आपको राहु महाराज ने कर कर दी है, उसकी भरपूर्ति करते हुए पाए जाएंगे देवगुरु बृहस्पति। यहां से पांचवी दृष्टि, 1 2 3 4 5, यहां से पांचवी दृष्टि ये आपके दाम्पत्य स्थान पर दे रहे हैं। आपने भली भांति देखा है Kumbh Rashi वाले जातकों के लिए पिछले 18 महीनों में राहु महाराज ने दाम्पत्य जीवन में या तो अंडरस्टैंडिंग रिलेटेड इशू क्रिएट किए, या स्वास्थ्य को प्रभावित किया, या कई लोगों के डिवोर्स तक की नौबत लाकर खड़ी कर दी। साथ ही जिन कन्या व बालकों के विवाह की उम्र हो चुकी है, विवाह में बार बार विलंब देखने को मिल रहा था, उन सब स्थितियों की परिपूर्ति करते हुए देवगुरु बृहस्पति विवाह के कारक ग्रह भी होते हैं। ये आपके दाम्पत्य जीवन के स्थान के कारक ग्रह भी हैं। और ऐसी स्थान पे जब शुद्ध दृष्टि देंगे, सबसे पहले आपके दाम्पत्य जीवन को मधुर कर देंगे। जिन लोगों के डिवोर्स तक की स्थितियां आ चुकी हैं, मैं कहूंगा आज के पश्चात बैठकर चर्चा कीजिए, सुलह निकलने कर, और आपके पक्ष की स्थितियों का बहुत अच्छा लाभ आपके लिए निर्मित होता हुआ दिखाई देगा। जिन कन्या बालकों के विवाह की उम्र हो चुकी है, विवाह में विलंब आ रहे हैं, अब देखिएगा शुद्धिकरण में देवगुरु बृहस्पति किस प्रकार बजवाते हैं आपके घर में शहनाइया। ये पार्टनरशिप का स्थान भी होता है और पार्टनरशिप की स्थिति का योग जो पिछले समय में राहु महाराज ने बड़े लॉस लगवा दिए पार्टनरशिप में, अंडरस्टैंडिंग रिलेटेड इशू क्रिएट होते हुए दिखाई दिए। जब ये ज्ञान का कारक ग्रह शुद्ध दृष्टि देगा तो आपकी पार्टनरशिप में लाभ भी देगा। आपके पार्टनर से जो आपकी अंडरस्टैंडिंग रिलेटेड इशू देखने को मिल रहे थे वो भी समाप्त होंगे और पार्टनरशिप में जो हानि हुई है आपके कर्म क्षेत्र में, इसकी भी रिकवरी करते हुए पाए जाएंगे देवगुरु बृहस्पति। दैनिक रोजगार की दृष्टिकोण से ये जीव कारक ग्रह है और जीव कारक बाध्य होता है आपको आजीविका के स्रोत बनाकर देने के लिए। यहां पर दैनिक रोजगार में भी जो लगातार पिछले समय में राहु महाराज ने आपको असफल किया है, उसमें सफलता का नया मोड़ लाने जा रहे हैं आपके जीवन में देवगुरु बृहस्पति। यहां से सप्तम दृष्टि आपके भाग्य स्थान पर देंगे और आज तक पिछले 18 महीनों से राहु महाराज आपके भाग्य को देख रहे थे और Kumbh Rashi वाले जातक भली भांति जानते हैं कि पिछले 18 महीने में लगभग आप भूल से गए थे कि भाग्य का साथ कहते किसको है। लगातार किसी ना किसी कारणवश कार्यों में ऑब्स्टेकल आ आकर आपको यही अनुभूति कराते रहे कि भैया भाग्य की स्थिति तो मुझे समझ नहीं लग रही है। किंतु जब देवगुरु बृहस्पति भाग्य स्थान पर, जो कि इनका कारक भाव भी होता है, इस स्थान पर दृष्टि देंगे, आपके भाग्य में श्रेष्ठ कारक अवस्था का योग निर्माण करने जा रहे हैं, जहां आपको भाग्य का परिपूर्णता से साथ देखने को मिले, कार्यों में सफलता का योग देखने को मिले, पिता से अंडरस्टैंडिंग रिलेटेड इशू बने हुए हैं वो समाप्त हो, पिता का स्वास्थ्य दृष्टिकोण अगर प्रभावित है तो उसमें पुष्टता देखने को मिले, विदेश यात्राओं के अवसर देंगे, विदेश से संबंधित किसी भी प्रकार का कार्य आपका रुका है हुआ है उसमें श्रेष्ठ सफलता का योग देवगुरु बृहस्पति के आशीर्वाद से आपको प्राप्त होगा। यहां से नवम दृष्टि ये अपने ही घर को देखेंगे और इस स्थान का सबसे शुद्ध फल देने के लिए कुम्भ राशि कुंभ लग्न वाले जातकों के लिए देवगुरु बाध्यता लेते हैं अपने घर का लाभ देने की। और ये घर है क्या? ये तो ये है आपकी आय का भाव, आजीविका का भाव, ये है आपके डिजायर्स को पूर्ण करने का भाव, ये है बड़े भाई बहनों का भाव और ये है छोटी छोटी बीमारियों का भाव। और इन सभी स्थितियों में राहु महाराज जो पिछले लंबे समय से आपको समस्या क्रिएट कर रहे थे कि मेहनत कर रहे हैं, मेहनत के अनुसार जो रिजल्ट आप डिजर्व करते हैं उन स्थितियों को आप तक राहु महाराज ने नहीं पहुंचने दिया। किंतु देवगुरु बृहस्पति जब शुद्ध होकर अपने घर को देखेंगे, सबसे पहली स्थिति जो आज से कुछ घंटे पश्चात ही निरंतर 221 दिनों तक आपको दिखने वाली है कि आय में वृद्धि कारक स्थिति का योग आपके लिए निर्मित होगा। एक से अधिक आय के आयाम आपके जीवन में प्रवेश करे, इस प्रकार का योग आशीर्वाद देवगुरु बृहस्पति आपको देने जा रहे हैं। आपकी जो डिजायर्स मनोकामनाएं बनी हुई है, क्योंकि ये जीव कारक ग्रह है, ये व्यक्ति की इच्छा पूर्ति करता है और अगर कारक भाव की स्थिति को लेकर बैठा हो तो इसके और अच्छे लाभ देखने को मिलते हैं। यहां से आपके मनोरथों को पूर्ण करने की स्थिति बनाएगा, बड़े भाई बहनों से संबंधों की स्थिति का बड़ा अच्छा योग बनाने जा रहे हैं। और इसी के साथ में आप देखेंगे तो लगातार पिछले समय में जो राहु महाराज छोटी छोटी बीमारियों से आपको प्रभावित कर रहे थे, उन स्थितियों से भी आपको बाहर निकालते हुए पाए जाएंगे। ये आपके धन के स्वामी भी हैं और धन की स्थिति का योग जब पराक्रम भाव में शुद्ध हो तो ये क्या है, ये अपनी दक्षता, अपनी मेहनत की दक्षता के दम पर धन को अर्जित करने की बाध्यता आपके जीवन में प्रदान करते हैं। देवगुरु बृहस्पति आज से बेहद सुंदर गतिविधि का लाभ देंगे, किंतु अब प्रश्न आता है कि कुम्भ राशि वाले जातक तो लाखों करोड़ों लोग हैं, क्या सभी के लिए देवगुरु बृहस्पति एक समान फल देंगे? तो शास्त्र कहता है नहीं। क्यों? क्योंकि हर ग्रह आपकी कुंडली में अपने स्थान, अपने प्लेसमेंट के आधार पर फल देता हुआ पाया जाता है। ग्रह सभी अच्छे होते हैं, इनकी प्लेसमेंट डिसाइड करती है कि आपकी कुंडली में इनका फल कैसा रहने वाला है। अपनी कुंडली खोलिए और जो स्थिति मैं बता रहा हूं, किसी ज्योतिषी के पास जाने की आवश्यकता नहीं है। जो स्थिति मैं आपको बता रहा हूं, यदि ये स्थिति आपकी कुंडली में बनी हुई है शत प्रतिशत आने वाले 221 दिन आपके जीवन में बड़ी जीत का आगाज ना हो तो मुझे कहिएगा। लग्न से छठवें घर में एक, दो, तीन, चार, पांच, छह, यहां नंबर 11 लिखा हुआ है, किंतु इसी स्थान से आपको एक गिनना है। लग्न से छठवें घर में, लग्न से आठवें घर में और लग्न से बारहवें घर में यदि देवगुरु बृहस्पति विराजित हैं तो यह आपको शुभ फल नहीं दे पाएंगे। इसका कारण क्या है कि इन स्थानों पर देवगुरु बृहस्पति को स्थान दोष लग जाता है। इन स्थानों पर देवगुरु बृहस्पति बाध्य हो जाते हैं आपको अशुभ फल देने के लिए। इसे एक उदाहरण से समझ लीजिएगा। आपके जीवन में कोई ऐसा व्यक्ति है जो आपके लिए गुरु तुल्य है, बड़ा पूजनीय है। वही व्यक्ति किसी दिन यदि आपको शराब की दुकान पर खड़ा मिल जाए, क्या आपका मन करेगा कि भागकर जाकर इनके पैर छू लूं? नहीं करेगा। व्यक्ति वही है, किंतु फिर भी जिस स्थान पर वो खड़े हैं वो स्थान उनका योग्य पात्र नहीं है और ऐसी स्थिति में उनको स्थान दोष लगता है। और यही स्थिति आपकी कुंडली में यदि ग्रह इन स्थानों पर होता है तो इनको भी स्थान दोष लग जाता है और ये कारक ग्रह होते हुए भी आपको अशुभ फल देने की स्थिति को प्राप्त कर लेते हैं। वहीं दूसरी तरफ इन तीन स्थानों को छोड़कर देवगुरु बृहस्पति जहां कहीं बने हुए हों, आने वाले 221 दिनों के अंदर आपके जीवन में देवगुरु बृहस्पति का जलवा देखते ही बनेगा, इसमें किसी प्रकार का संकोच नहीं है। आशा करता हूं मेरे द्वारा दी गई ये जानकारी आपको पसंद आएगी। कल फिर से एक नई जानकारी लेकर आपके सामने उपस्थित होऊंगा। तब तक के लिए नमस्कार।